बारत ने चुनाओ, सरहत पर फिर तनाओ, भारत ने इलेक्शन करीब आते ही, कंट्रोल लाइन पर इश्टाल अंगेजी बढ़ा दी भारती फॉच ने चिड़ी कोट सेक्टर में शेहरी आवादी पर बिला इश्टाल फाइरिंग की, चार बच्चों समय छे शेहरी जखमी, पाक फॉच का भरपूर और मू तोड़ जवाब, कई भारती चौकियां तबा, आईस प्यार के मताबिक पांच भारती फॉच्जी हाल कई जखमे होने की इतलाब भारत का मेक 21 तयारे से पाकिस्तान का एफ 16 मार गिराने का जूटा दाबा, फैर बे नकाब डीजी आईस प्यार के मताबिक पाक फजाया की तरफ से तबाह किये गए भारती बेक 24 टीवन तयारे के तमाम चार्थ मेजायल सेकर हेट्स मलबे से सही हालत में मिले पाकिस्तान के पास अपने मौकिफ के हक में मजीद चवाहिद मौजूद हैं लेकिन हम धंडोरा पीटने पर यकीन नहीं रखते भारती प्रोफेसर ने अपनी फॉस को आईना दिखा दिया शोक सेवन ने कहा अगर भारती ऐर्फोर्स के पास थबूत हैं तो दुनिया के सामने रखें भारती ऐर्फोर्स जवाब दे वो फेल कैसे हुए भारती तयारे को पाकिस्तान एर्फोर्स ने कैसे मार कराया बताना होगा भारती हेलिकॉप्टर M.I.17 कैसे तबाह हुआ? भारत में बीजेपी के इंतहा पसंद तलबा ने मद अखलाकी की तमाम हदे पार कर दी उतर परदेश में पार्टी कैप ना पहनने पर मुस्लिम तालिबा के साथ बत्तमीजी ये डान्स के लिए तालिबा अमिम खानम से जबरदस्ती भी करते रहें अमरीकी नमाइंदा खुचूसी का दौरा पाकिस्तान वफ्ट की सदाह पर मुजाकरा अफगान अम अमल और खिते की सुर्टेहाल पर तबाता है ख्याल पाकिस्तान ने वजिर आजम के अफगान अबुरी हकूमत से मुतालिक बयान पर अमरीकी रद्ध अमल पर तहफुजाद जाहिर किये जल्म-खलील की शाह मेहमूत से भी मुलाका अमरीकी नमाइंदे ने आर्मी चीफ से भी मुलाकाद की अफगान वफाहमती आमल अलागाई सलामती की सुरते हाल पर गुफट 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 अमरीकी साधिर टरम्प की हारजा पॉलीसी को धचका एवान नुमाइंदिगान ने यमन जंग में अमरीका का किरदार खत्म करने की करारदाद मन्जूर कर ली डेमोक्रेट्स की अक्सरियत वाले एवान में सोला रिपब्लिकन अरकान ने भी करारदाद के हक में वोट दिया अमरीकी शहरी डेविड मॉलपस वर्ल बैंक के नई साधर नामज़द खबर एजेंसी के मताबिक बैंक के वोड ओव डिरेक्टर्स ने डेविड मॉलपस के नाम मतफ़िका तोर पर चुना मॉलपस अमरीकी साधरिय डानल्ड टरॉम्प के इंतजामिया में सीनियर आफिशल के तोर पर काम कर रहे हैं एस्ट लंदन के इलाके अलफर्ड ट्रेन स्टेशन पर 20 साला नौजवान चाकू हमले में शदीद जखमी अस्पताल मुन्तकिल मुल्जिम फरार हो गए बरतानिया में चाकू जनी की बढ़ती वारदातों के बाइस चहरियों में खौफ औ हरास पहल गया सिंध हकूमत ने रेंजर्स के खसूसी एक्तियारात में मजीद तोसी कर दी रेंजर्स एक्तियारात में तोसी 6 अपरिल 2019 से 4 जलाई 2019 तक की गई महकमाई दाकला सिंध ने विफाकी वज़ारत दाकला को आगा कर दिया नैब की हमजा शहबास का नाम ऐसील में डालने के लिए वज़ारत दाकला को से पारिश हमजा के गाट्स के खिलाफ मुकदमे के लिए थाने में दरखास्त भी दे दी नैब ने हमजा की गरफतारी के लिए शहबास चरिफ के घर पर च्छापा मारा था कार्च की मुज़ाहमत की वज़ा से गरफतारी अमल में नहीं लाई जा सकी दूसरी जाने बनून लीग ने भी नैब अहलकारों के खिला मुकदमे की दर्खास दे दी अज घर के चादर चार तेवारी का तकद्स पमाल करके हमदा इखास को गिरिफतार करना है लेकिन कोई काइदा कानून है के नहीं इस मुल्क में बहुत सूपर मैन पंकर नैब के एलकार यहांपर मुझे गिरिफतार करने आ गए हिंदुस्तान पाकिस्तान फदा करने आये थे यहां पर जो आज नैब ने एक शर्मनाक हरकत की है नैब ने चादर और चार दिवारी का तकदस पामाल किया हाई कोट के अहकामात की धज्जियां उड़ाई चापे पर हमजा शहबास का रद्दे अमल कहते हैं जब भी नैब का नोटिस मिला वो पेश हुए क्या क्यामत चूट पड़ी थी के घर पर धावा बोला गया नैब ने शर्मनाक हरकत की महसूस हुआ जैसे हम देशतगर्द हैं इमरान खान चोर और डाकू ढूंड रहे हैं मैंने अभी कह दिये वो किंटेनर को साफ सूफ करो तियार करो इनके लिए मैं बलके आपको खाना भी पुचाया करूँगा जर्दारी साब आप जितना मर्जी आके जोर लगाए मैं आपको दावत दे रहा हूँ कोई हकूमत कहीं नहीं जाने लगी से ज्यादा है शरीफ खानदान का सौ अरब से ज्यादा बाहर पड़ा है बेलावल और जर्दारी शौक से धरना दें कंटेनर्स हम देंगे वजीराजम का जमरूत में जलसे से खेताब रावल पिंडी कोर में तक्सीम एजाजाजाद की पुर्वकार तक्रीब आयस पियार के मताबक और कमांडर रावल पिंडी लेटेनन जेनरल बिलाल अकबर महमाने खुसूसी थे 63 अफसरों को सितारा अम्तियाज मिलिटरी, 85 अफसरों को तमगा अम्तियाज मिलिटरी दिया गया दो अफसरों 24 जैसी ओस और जवानों को तमगा बसालत से नवाजा गया आर्मी के 21 शहदा भी तमगा बसालत के हगदार, एजाजाद, वरसा ने वसूल किया पाइदाबाद कराची में पुलिस मुकाबला फारिंग से दो पुलिस सहलकार जख्मी अताउला और ताहिर को पेट और सीने में गोलियां लगी फारिंग की जद में आकर एक बच्चा जाम बहग दूसरा जख्मी हालत तश्वीश ना उधर सहराब रोट और साइट के करीब पाइरिंग के वाकियात में दो अफराद जाम बहग हुए लाहोर में पंजाब गेम्स की एक्शन से भरपूर मुकाबले पैसलाबार डिविजन बाजी ले गया 32 मेडल्स के साथ सरे फैरिस लाहोर डिविएन 24 मेडल्स के साथ दूसरे नमबर पर जबके गुज्रावाला डिविएन 20 मेडल्स के साथ तीसरे नमबर पर गेम्स में खाजा सराओं ने भी रंग जमा दिया मिसर के मुस्तिफा कवाल ने चीफ आफ एर स्टाफ इंटरनेशनल स्वाश टॉर्नमेंट जीत लिया फाइनल में हमवतन यूसुफ सुलिमान के खिलाफ कामयाबी हासल की खावातीन का टाइटल मिसर की फरीदा मुहमबत के नाम रहा फाइनल में सुर्जिलैंड की सेंडी मॉर्लो को शिकस दी फाइनल के मौके पर एर चीफ मार्शल मुझाहिद अन्वर महमाने खुसी थे बिसमिल्लाहिर रुख्मान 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 अस्सलाम अलेकुम आप देख रहे हैं 92 न्यूज और मैं हूँ इशाल सुलिमान मैं हूँ आपके साथ अमान अली खान और मैं हूँ अन्जलायर खान हेटलाइन्स आपने जानी तफसिली खबरों का बकाईदा आगास करते हैं सबसे पहले आपको बताएं कि भारत में इंतखाबात की आमद आमद है लाइन अफ कंट्रोल पर भारती इश्टवाल अंगेजी में मजीद इजापा हो गया भारती फोर्सिस की एलो सी पर चड़ी कोट सेक्टर में शहरी आबादी पर बिला इश्टवाल फारिंग के नतीजे में चार मासूम बच्चों समयत छे शहरी जखमी हो गए हैं पाक फोर्ज ने दुश्मन को मूँ तोड जवाब दिया इसलामाबाद से इसी पर फैसल रजा खान किये रिपोर्ट आई एस पी आर के मताबक एलो सी पे भारती फोज ने एक बार फिर सीस फाइर मायदे की खिला वर्जी की भारती फोज ने चिड़ी कोट सेक्टर के गाउं सेरियां पर बिला इश्टियार फाइरिंग की जिसके नतीजे में छे अफराद जखमी हो गए जखमियों में 35 साला खातून शबनम, 13 साला काशान, 6 साला फैजान, 4 साला निशा, 10 साला आस्वा और जैफर गाउं का 28 साला शायद हुसेन भी शामिल है पाक फोज ने भारती फाइरिंग पे मुसर जवाबी कारवाई की और भारती चोक्यों को निशाना बनाया पाक फोज के मूँ तोड जवाब से कई भारती चोक्यों तबाह हो गई जवाबी कारवाई में 5 भारती फोजियों की हलाकत जबके बेशतर भारती फोजियों के जखमी होने की भी इतलात है